Hello friends, welcome back. मैं abhay कंसल्टेंट ऑप्टोमेट्रिस्ट। दोस्तों, आज हम बात करेंगे headache यानी सरदर्द के बारे में। सर दर्द क्यों होता है, किस तरह का सर दर्द हमारी आंखों से जुड़ा हो सकता है, आज हम इस वीडियो में सारा कुछ डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, सर दर्द एक कॉमन समस्या है। यह समस्या अधिकतर लोगों को होती है। बहुत सारे लोगों का सर दर्द होता है। यदि आपकी आंख में चश्मे का नंबर है या फिर आपको कोई बीमारी है तो आपको सर दर्द हो सकता है। सर दर्द के साथ यदि आपको देखने में दिक्कत हो या कंप्यूटर, मोबाइल, लैपटॉप यूज करने में दिक्कत हो तो कहीं ना कहीं यह आंखों से जुड़ा सर दर्द हो सकता है। या आप ऐसे समझिए कि यदि आप कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस या कंप्यूटर, मोबाइल, लैपटॉप यूज कर रहे हैं या फिर कुछ चीज़ पढ़ रहे हैं तो आपको पढ़ने के बाद या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यूज करने के बाद यह समस्या हो तो यह समस्या आपकी आंखों से जुड़ी समस्या हो सकती है। कुछ लोग चश्मे को इग्नोर करते हैं, उन्हें पास की चीज़ें दिखती रहती हैं तो वो सोचते हैं कि हम चश्मे को क्यों लगाएं। तो अगर उनकी आंख में चश्मे का नंबर है और उनका सर दर्द हो रहा है तो उन्हें चश्मे को कंटिन्यूअस लगाना चाहिए। और भी बहुत सारी आंखों से जुड़ी समस्याएं हो सकती हैं, जैसे आपकी मसल्स का वीक होना या फिर आंखों का तिरछापन होना, यह सब ठीक होने वाली बीमारियां हैं। अगर आपका सर दर्द हो रहा है तो एक बार आप अपनी आई टेस्ट कराएं और अगर आपको यह सारी बीमारियां हैं तो आप इसका ट्रीटमेंट। पेशेंट को पता होना चाहिए कि उसका सर दर्द कहाँ पर होता है, किस लोकेशन पर होता है, आंखों के चारों तरफ होता है या फिर बैक साइड में होता है या फ्रंट साइड में होता है या आपका आधा सर दर्द करता है या आपका साइड में सर दर्द करता है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और लोकेशन के हिसाब से मैटर करता है आपको किस तरह का सर दर्द है। जैसे आंखों के चारों तरफ headache है तो वह cluster headache होता है। cluster headache में पेशेंट की आंखें छोटी होने लगती हैं और पेशेंट की आंख से पानी आने लगता है। यदि आपका आधा सर दर्द कर रहा है तो यह कंडीशन माइग्रेन की कंडीशन हो सकती है। इस कंडीशन में हमें आई टेस्टिंग करानी चाहिए। और यदि आई की मसल्स वीक हैं तो मसल्स के लिए एक्सरसाइज करें जिससे कि headache ठीक हो सके। headache के पेशेंट में सबसे ज़्यादा ज़रूरी टेस्ट होता है वो है फंडस टेस्ट, यानी आंखों में जो देखने वाली नसें हैं उसका टेस्ट। कई बार उन नसों में स्वेलिंग होती है। सपोज एक headache का पेशेंट है, उसकी आंख में स्वेलिंग है, उसको दिखना कम हो रहा है, तो कहीं ना कहीं यह ब्रेन ट्यूमर को इंडिकेट करता है। यह एक सिंपल टेस्ट है, इसमें आंख में दवा डाल करके हम इस टेस्ट को करते हैं और जो मरीज है उसको कई बड़ी से बड़ी बीमारियों को अवगत करा सकते हैं। बहुत सारे लोगों को चक्कर की शिकायत नहीं रहती, केवल उसकी आंखें दर्द करती हैं, उसको headache होता है, तो पेशेंट इस चीज़ को इग्नोर कर देता है क्योंकि उसे लगता है कि यह बहुत छोटी समस्या है और पेशेंट की आंख में स्वेलिंग होती है। आजकल headache का सबसे बड़ा कारण है बच्चों को चश्मा लगना और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का यूज करना। ये दोनों समस्याएं एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं।
अगर हम मोबाइल, लैपटॉप, टीवी या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का यूज कम कर दें तो कहीं ना कहीं हमें Headache से आराम मिल सकता है। कई बार बच्चे देर रात तक जागते रहते हैं, जिसकी वजह से आंख में प्रेशर पड़ता है और चश्मे का नंबर जल्दी जल्दी बढ़ता है। और कई पेरेंट्स अपने बच्चों का आई चेकअप नहीं कराते और बच्चे बिना चश्मे के मोबाइल, लैपटॉप, टीवी यूज करते रहते हैं, जिसकी वजह से भी Headache की समस्या ज़्यादा हो जाती है। तो इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि यदि आपका सर दर्द आंखों से जुड़ा सर दर्द है तो एक बार आई टेस्ट ज़रूर कराएं। अगर आपकी चश्मे का पावर है तो चश्मे को हमेशा लगाएं। साथ ही मोबाइल, लैपटॉप, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का यूज कम करें। टाइम से खाने और सोने का शेड्यूल रखेंगे और व्यवस्थित लाइफ स्टाइल होगी तो कहीं ना कहीं हमें Headache से छुटकारा मिल सकता है। इस तरह से मैंने इस वीडियो में Headache क्यों होता है, किस तरह का सर दर्द हमारी आंखों से जुड़ा हो सकता है, इस बारे में मैंने आपको सारी जानकारी दे दिया है। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे आगे आने वाले वीडियो आई की हेल्थ से रिलेटेड वीडियो आप लोगों को मिलते रहें।